नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सभी। उम्मीद करता हूं काफी ज्यादा अच्छे होंगे। जैसा कि आपको पता ही है कि बांग्लादेश और आयरलैंड के बीच में सेकंड T20 international match होने वाला है और अगर आप भी इस वाले मैच की मेगा Grand league की टीम बनाना चाहते हो जो कि आपको अच्छा खासा विनिंग करके दे सके, तो इस वाली वीडियो को पूरा जरूर देख लेना, क्योंकि इस वाली वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं कि इस मैच के अंदर कौन से खिलाड़ी अब फ्लॉप होने वाले हैं। और पिछली वीडियो के अंदर भी मैंने आपको बताया था कि लिटिन दास आपके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट प्लेयर है और मैंने सीवीसी भी बनाया था उस वाली वीडियो के अंदर, और उस वीडियो को जो भी बंदे देखे होंगे उसने अच्छी खासी टीम भी बनाई है और विनिंग भी की है। अब ये जो मैच है ये तो सेकंड T20 मैच होने वाला है, तो इस मैच के अंदर कौन से खिलाड़ी अच्छी परफॉर्म करेंगे, कौन से खिलाड़ी फ्लॉप होने वाले हैं और सबसे बेस्ट सीवीसी कौन से होने वाले हैं, सारा कुछ आपको इसी एक वीडियो के अंदर देखने को मिल जाएगा। और साथ ही साथ पिच रिपोर्ट भी बताने वाला हूं कि इस पिच के ऊपर कौन से खिलाड़ी अब अच्छी परफॉर्म करने वाले हैं, तो सारा कुछ आपको इसी एक वीडियो के अंदर देखने को मिल जाएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना और हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए फिर वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे बात करते हैं विकेट कीपर वाले सेक्शन की। विकेट कीपर वाले सेक्शन में लिटिन दास देखने को मिल जाते हैं, इसके बाद यहाँ पे टुकर देखने को मिल जाते हैं। तो ऑब्वियसली गाइस यहाँ पे लिटिन दास काफी जबरदस्त प्लेयर है, आप इनको लेना है। बाकी जितने प्लेयर है आप इन सभी को यहाँ पे ड्रॉप आउट कर सकते हो। यानी कि जो मेन इंपॉर्टेंट प्लेयर है वो हमारा लिटिन दास ही होने वाला है, क्योंकि आयरलैंड का जो परफॉर्मेंस है इतना कुछ खास नहीं आता है। तो यहाँ पे बांग्लादेश की तरफ से हमको काफी अच्छा परफॉर्म देखने को मिलेगा। हम यहाँ पे लिटिन दास को अपनी Dream11 की टीम के अंदर लेने वाले हैं। इसके बाद यहाँ पे बात करते हैं बैटिंग वाले सेक्शन की। पिछली वीडियो के अंदर भी मैंने आपको बताया था कि बैटिंग सेक्शन से स्ट्रीलिंग जो है वो काफी अच्छी परफॉर्म करेंगे और फर्स्ट T20 के अंदर की भी थी, तो यहाँ पर अब सेकंड T20 के अंदर भी इनका परफॉर्मेंस काफी जबरदस्त आने वाला है। तो भाई आपको इनको लेना ही है, क्योंकि आयरलैंड की तरफ से जो सबसे बेस्ट बैटिंग करने वाला खिलाड़ी है वो यहाँ पे स्ट्रीलिंग ही है। तो भाई आयरलैंड की तरफ से भी यहाँ पे हमको परफॉर्मेंस देखने को मिलेगी, तो यहाँ पे इसीलिए हम इनको भी अपनी Dream11 की टीम के अंदर लेने वाला है। तो यहाँ पे मैंने स्ट्रीलिंग को लिया है अपनी Dream11 की टीम के अंदर, आप भी चाहो तो इनको ले सकते हो बैटिंग वाले सेक्शन से। बैटिंग वाले सेक्शन से आपके लिए एक इंपॉर्टेंट खिलाड़ी और भी है जिसका नाम यहाँ पे होसिन सेंटो है। सेंटो को भी अपनी Dream11 की टीम के अंदर ले सकते हो। पिछले मैच के अंदर अच्छा कुछ नहीं कर पाए थे, लेकिन अब की बार ये अच्छा कर सकते हैं और मेगा Grand league की रिक्सी टीम बनानी है तो भाई यहाँ पर हम इनको लेने वाले हैं। बाकी पिछले मैच के अंदर टालुकदार की जो परफॉर्मेंस है वो काफी अच्छी देखने को मिली थी, लेकिन अब की बार ये फ्लॉप जा सकते हैं और इनकी जगह पे यहाँ पे होसिन सेंटो काफी जबरदस्त परफॉर्म कर सकते हैं। तो यहाँ पे होसिन सेंटो को अपनी Dream11 की टीम के अंदर ले सकते हो। अगर आप इन दोनों खिलाड़ियों को ही लोगे तो काफी अच्छा आपके लिए होने वाला है, क्योंकि मेन जो इंपॉर्टेंट यही होने वाले हैं इस मैच के अंदर। तो यहाँ पे इन दोनों खिलाड़ियों को आप लेना चाहो तो अपनी Dream11 की टीम के अंदर ले सकते हो। अब यहाँ पे बात करते हैं ऑलराउंडर वाले सेक्शन की। ऑलराउंडर वाले सेक्शन में सबसे पहले यहाँ पे साकिब अल हसन देखने को मिल जाता है। पिछले मैच के अंदर तो कुछ खास नहीं कर पाए थे, लेकिन ऑलराउंडर है और अच्छी परफॉर्म भी आती है इनकी, और इनके पिछले रिकॉर्ड भी काफी जबरदस्त है और पुराने प्लेयर है, एक्सपीरियंस प्लेयर है, तो इसीलिए हम यहाँ पे इनको लेने वाले हैं। तो आप भी चाहो तो इनको अपनी Dream11 की टीम के अंदर रख सकते हो। नीचे आओगे तो यहाँ पे कैप्चर देखने को मिल जाएंगे। काफी सारे लोग इनको ड्रॉप आउट करके ही चलेंगे, क्योंकि फर्स्ट T20 के अंदर अच्छा नहीं कर पाए थे, लेकिन अब ये सेकंड T20 के अंदर काफी जबरदस्त परफॉर्म आ सकती है इनकी। तो यहाँ पे कैम्पचर भी आपके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट प्लेयर है, साथ ही साथ प्रेशर भी है। तो भाई प्रेशर का आपको पता ही है कि इस मैच के अंदर काफी अच्छा योगदान है और काफी अच्छी परफॉर्म भी करते हैं। तो यहाँ पे प्रेशर हम लेने वाले हैं जिनका नाम यहाँ पे कैम्पचर है। तो यहाँ पे अपनी टीम के अंदर लिया हूं आयरलैंड की तरफ से, आप भी चाहो तो अपनी Dream11 की टीम के अंदर ले सकते हो। अब यहाँ पे नीचे आओगे तो यहाँ पे मेहंदी हसन मिराज देखने को मिल जाएंगे। इनका परफॉर्मेंस भी पिछले मैच के अंदर अच्छा नहीं आया था, लेकिन अब की बार अच्छा आ सकता है। तो आपके लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट प्लेयर यहाँ पे मेहंदी हसन मिराज भी होने वाला है। इसके बाद यहाँ पे आप चाहो तो यहाँ पे हैरी टेक्टर को भी ले सकते हो, क्योंकि इनका परफॉर्मेंस भी अच्छा ही है फिलहाल। तो यहाँ पे ये ऑलराउंडर भी है, तो ये अच्छी बॉलिंग भी करेंगे, बैटिंग भी करेंगे, तो यहाँ पे हमको ज्यादा पॉइंट देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पे हम इनको भी लेने वाले हैं। यानी कि ये जो चार खिलाड़ी है ये मैं लेने वाला हूं ऑलराउंडर वाले सेक्शन में। आप भी चाहो तो इन चारों खिलाड़ियों को ले सकते हो। अब यहाँ पे मेन बात करते हैं बॉलिंग सेक्शन की, क्योंकि बॉलिंग सेक्शन से भी हमारे लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट प्लेयर होने वाले हैं। अब यहाँ पे अगर आयरलैंड पहले बैटिंग करेगी तो यहाँ पर रन काफी कम देखने को मिलेंगे और विकेट पे विकेट देखने को मिलेगी, क्योंकि यहाँ पे एक जो टीम है हमारी वो कमजोर टीम है और एक जो टीम है वो काफी इंटेलिजेंट टीम है। तो इसी तरीके से हम भी Dream11 के ऊपर टीम बनाने वाले हैं मेगा Grand league वाली। तो यहाँ पे बॉलिंग वाले सेक्शन में सबसे पहले आपको यहाँ पे रहमान देखने को मिल जाते हैं। पिछले मैच के अंदर अच्छा कुछ नहीं कर पाए थे, लेकिन प्लेयर काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट प्लेयर, एक्सपीरियंस प्लेयर है, तेज गेंदबाज है और इस पिच के ऊपर भी तेज गेंदबाज काफी अच्छी परफॉर्म करेंगे। तो यहाँ पे इनको हम लेने ही वाले हैं। और वैसे भी यहाँ पे हम GL Team ही बनाएंगे, GL Team के अंदर रिस्क तो हमको लेनी ही है। तो यहाँ पे हम यहाँ पे रहमान को अपनी Dream11 की टीम के अंदर लेने वाले हैं। इसके बाद यहाँ पे तास्किन अहमद देखने को मिल जाएंगे। पिछली वीडियो के अंदर भी मैंने बताया था कि आपके लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट प्लेयर यहाँ पे तास्किन अहमद भी होने वाले हैं और साथ ही साथ मैंने इनके बारे में सीवीसी का भी ऑप्शन दिया था आपको। तो यहाँ पर आप देख ही सकते हो कि पिछले मैच के अंदर किस तरीके से चले थे ये, और इस वाले पिच के ऊपर और इस मैच के अंदर भी चलने ही वाले हैं। तो आपको भाई आंख बंद करके तास्किन अहमद को तो लेना ही है। तास्किन अहमद काफी जबरदस्त प्लेयर है, इनकी परफॉर्मेंस काफी जबरदस्त है, पिछले रिकॉर्ड काफी जबरदस्त है। तो यहाँ पे आपके लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट यहाँ पे तास्किन अहमद होने वाले हैं। इसके बाद यहाँ पे नीचे आओगे तो यहाँ पे योंग देखने को मिल जाते हैं आयरलैंड की तरफ से, और ये भी काफी अच्छे बॉलर है, इनकी भी परफॉर्मेंस काफी अच्छी है और ये भी विकेटें काफी अच्छी निकालते हैं। तो यहाँ पर आपके लिए सबसे बेस्ट यहाँ पे ये भी होने वाले हैं। तो आप चाहो तो अपनी Dream11 की टीम के अंदर इनको भी रख सकते हो, इनका भी परफॉर्मेंस काफी जबरदस्त ही जाएगा। तो यहाँ पे ये देख सकते हो मैंने तीन खिलाड़ी को लिया है जो कि हमारे लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट प्लेयर है बॉलिंग वाले सेक्शन में। आप भी चाहो तो इन तीन प्लेयर को ले सकते हो, जिसके अंदर यहाँ पे रहमान है, इसके बाद यहाँ पे तास्किन अहमद है, इसके बाद यहाँ पे योंग है। तो यहाँ पे ये तीन खिलाड़ी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ पे एक खिलाड़ी जो है वो भी आपको लेना है अपनी Dream11 की टीम के अंदर, और वो है यहाँ पे महमूद। महमूद को भी आप अपनी Dream11 की टीम के अंदर ट्राई कर सकते हो, क्योंकि इनके भी रिकॉर्ड काफी जबरदस्त है, एक्सपीरियंस प्लेयर है, ये भी विकेटें काफी जबरदस्त और काफी अच्छी निकालते हैं। तो भाई आप चाहो तो यहाँ पे महमूद को भी ले सकते हो। तो भाई आपके लिए जो मेन इंपॉर्टेंट प्लेयर थे बॉलिंग वाले सेक्शन में, मैंने वो आपको बता ही दिया है, जो कि आप यहाँ पे देख ही सकते हो। बाई चांस अगर इन प्लेयर में कोई प्लेयर अगर नहीं खेलता है तो आपके लिए जो बेस्ट ऑप्शन होगा वो है यहाँ पे असलम।
आप यहाँ पे असलम को अपनी Dream11 की टीम के अंदर ले सकते हो। तेज गेंदबाज है, इनके भी रिकॉर्ड काफी जबरदस्त है, तो भाई आपके लिए बेस्ट खिलाड़ी ये भी हो सकते हैं। अगर ये चारों खिलाड़ियों में से कोई नहीं खेलता है तो, बाकी अगर ये चारों ही खेलते हैं तो आप इन चारों को ले सकते हो अपनी टीम के अंदर। तो हमारी जो टीम है ये कुछ इस तरीके की टीम कंप्लीट हो चुकी है, जिसके अंदर यहाँ पे ऊपर ही ऊपर मैंने लिटिन दास को लिया है। लिटिन दास का परफॉर्मेंस काफी जबरदस्त है, पिछले मैच के अंदर भी काफी अच्छा आया है और अभी इस मैच के अंदर भी काफी ही अच्छा आएगा, इसीलिए मैंने केवल यहाँ पे एक ही विकेट कीपर लिया है जो कि यहाँ पे लिटिन दास है। और यहाँ पे बैटिंग वाले सेक्शन से मैंने दो खिलाड़ी को लिया है, एक तो है यहाँ पे स्ट्रिलिंग और एक यहाँ पे होसिन सेंटो है। सेंटो और ये दोनों काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट प्लेयर है, इन दोनों को अपनी Dream11 की टीम के अंदर ले सकते हो। इसके बाद यहाँ पे ऑलराउंडर वाले सेक्शन से मैंने चार खिलाड़ी को लिया है और ये चारों ही खिलाड़ी काफी जबरदस्त प्लेयर है, आप इन चारों खिलाड़ी को ले सकते हो अपनी टीम के अंदर। और बाकी बॉलिंग सेक्शन से मैंने चार खिलाड़ी को लिया है, ये भी काफी एक्सपीरियंस प्लेयर है और इनकी भी विकेट निकालने का काफी अच्छा रिकॉर्ड है, तो भाई इसीलिए मैंने इन चारों खिलाड़ियों को लिया है। तो आप भी चाहो तो कुछ इस तरीके की टीम क्रिएट कर सकते हो। अब मैं आपको बता देता हूं कि आपके लिए इन खिलाड़ियों में से मेन इंपॉर्टेंट खिलाड़ी कौन से होने वाले हैं जो कि सीवीसी होंगे। तो यहाँ पे ऊपर ही ऊपर देखोगे तो लिटिन दास देखने को मिल जाएंगे। लिटिन दास का परफॉर्मेंस पिछले मैच के अंदर काफी जबरदस्त आया था और ये सीवीसी भी आए थे उस टाइम, लेकिन अब की बार मैं इनको सीवीसी नहीं क्रिएट करने वाला हूं क्योंकि काफी सारे लोग इनको सीवीसी क्रिएट करने वाले हैं। तो यहाँ पर हम जो है वो थोड़ा सा डिफरेंट करने वाले हैं, थोड़े से अलग खिलाड़ियों को ट्राई करने वाले हैं सीवीसी के लिए। तो यहाँ पे नीचे आएंगे तो यहाँ पे सबसे पहले यहाँ पे साकिब अल हसन देखने को मिल जाएंगे। साकिब अल हसन को यहाँ पे वाइस कैप्टन क्रिएट करने वाला हूं। वो क्यों? क्योंकि आपको पता है कि साकिब अल हसन का पिछले मैच के अंदर अच्छा परफॉर्म नहीं आया था, लेकिन अब की बार इनका परफॉर्मेंस काफी अच्छा आ सकता है और ये इस मैच के अंदर अच्छी विकेटें भी निकाल सकते हैं और अच्छी बैटिंग भी कर सकते हैं। तो इसीलिए मैंने इनको वाइस कैप्टन बनाया है। आप भी चाहो तो अपनी टीम के अंदर वाइस कैप्टन इनको बना सकते हो। अब यहाँ पे मैं जो कैप्टन के लिए आपको बताने वाला हूं वो खिलाड़ी आप ध्यान से देखना, वो मैं बनाने वाला हूं यहाँ पे रहमान को। आप भी चाहो तो यहाँ पे कैप्टन इनको क्रिएट कर सकते हो। बाकी आपकी जो टीम है वो कुछ इस तरीके से टीम होने वाली है जिसके अंदर कैप्टन वाइस कैप्टन देख सकते हो मैंने किस तरीके से बनाया है। विकेट निकालने के मामले में इनका रिकॉर्ड भी काफी अच्छा है, तो इसीलिए मैंने कैप्टन इनको क्रिएट किया है। बाकी वाइस कैप्टन मैंने साकिब अल हसन को इसीलिए बनाया है, पिछले मैच के अंदर अच्छा परफॉर्म नहीं आया था लेकिन प्लेयर काफी इंटेलिजेंट है और काफी एक्सपीरियंस प्लेयर है, तो यहाँ पे इसीलिए मैंने वाइस कैप्टन इनको बनाया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो हमारी जो मेगा Grand league की रिक्सी टीम है वो कुछ इस तरीके से कंप्लीट हो चुकी है। आप भी चाहो तो कुछ इस तरीके का कॉम्बिनेशन ट्राई कर सकते हो और इस तरीके की टीम भी ट्राई कर सकते हो। बाकी ये वाली टीम और ये वाला कॉम्बिनेशन आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके जरूर बताइए, और आप Dream11 के ऊपर टोटल कितनी टीमें बनाते हो ये भी मुझे कमेंट करके जरूर बताइए। बाकी ये वाली वीडियो और ये वाला कॉम्बिनेशन अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना और हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। तो इस वाली वीडियो को हम यहीं पर एंड करते हैं, मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।